Hello students, so finally यार बड़ी खबर निकल के आ रही है KVPY की तरफ से। KVPY की जो इतने दिन हम जो उनसे कॉन्टैक्ट करते थे या फिर कॉल करते थे हेल्पलाइन नंबर पे, तो हमें बताया जाता था कि एटलीस्ट मई के अंदर होंगे, मई के अंदर होंगे। सो अभी जो है फाइनली Official Website पे अपलोड हो चुका है और यहाँ पे दिख रहा है कुछ, ठीक है, सिंपल जो है नोटिस आ गया है। KVPY aptitude test 2021 will be held on 22 मई 2022। ज़्यादा तो कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है, लेकिन इतना ही दिया गया है कि KVPY के जो एग्ज़ाम है वो 22 मई को होंगे। ओके गाइस, 22 मई यानी कि आज हो चुके हैं 22 फरवरी। ओके सो 8 दिन बचे हैं फरवरी के, सॉरी 6 दिन बचे हैं, 28 फरवरी होते हैं वैसे। ओके then आपके पास कितने दिन बच गए अभी? आपके पास बच गया मार्च का महीना, then अप्रैल का महीना, then जो आज भी 22 है और 22 मई को है, तो कितना हो गया हाँ? ये और जैसे मार्च, अप्रैल, मई, गाइस पूरे पूरे 3 महीने मिल गए आपको। ओके सो यार जिन बच्चों ने प्रिपरेशन नहीं की थी वो इसके अंदर जो है ना, मतलब जो टॉपर है उसको भी पीछे छोड़ सकता है, ठीक है ना। आप लोगों के पास इतना टाइम मिल गया है। ओके सो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जेईई मेन का जो एग्ज़ाम होगा वो इससे पहले ही होगा। ओके सो यार आप फोड़ सकते हो, आपके पास बहुत ही ज़्यादा टाइम है, कम टाइम नहीं है, 3 महीने पड़े हैं आपके पास। ओके 3 महीने कैसे पड़े हैं? जैसे 6 दिन तो ये पड़े हैं, 2 दिन एक्स्ट्रा ही है वैसे, 6 दिन तो फरवरी वाले हैं, कल 23 से लेकर 28 तक, एक महीना पूरा मार्च का पड़ा है, then अप्रैल का पड़ा है। ओके then मई के अंदर जो है कितने दिन होते हैं, 30 दिन होते हैं ना, तो 22 में या इधर वाले 6 और जोड़ दो, कितने हो गए, 28 दिन हो गए। ओए रोम, ठीक है, तो तुम्हारे पास यार सिर्फ और सिर्फ 3 महीने हो गए, तो दिन कम नहीं है। अब आपको ये 3 महीने कैसे KVPY को फोड़ना है, अब ऐसा तो है नहीं कि तुम KVPY पे ही लगे रहोगे, ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। तो अभी इस मोमेंट के लिए जब तुम जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो तो KVPY को थोड़ा सा ढीला कर सकते हो, ठीक है। तो तुम्हें क्या करना है, KVPY को सिर्फ एक से आधा घंटा देना है ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। 1 घंटा मान लो, 1 घंटा भी नहीं, आधा घंटा भी दोगे ना तो चलेगा, ठीक है, जब तक तुम तुम्हारे बोर्ड की और जो है जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भैया हमारे बोर्ड भी कैंसिल हो रहे हैं, ठीक है, जैसे कि जैसे आप जो पेटेंट अभी जो डाला गया है, अपील की गई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, इससे साफ जाहिर होता है कि तुम्हारे जो है बोर्ड के एग्ज़ाम कैंसिल होने के पूरे पूरे चांसेस है। और तुमको भी यार पिछले बार जिन बच्चों को जैसे मार्क्स मिले थे भर भर के, वैसे भी तुमको भी मिलने के पूरे पूरे चांसेस है। लेकिन गवर्नमेंट भी समझ रही है इसके बारे में, जब आपको ऑनलाइन पढ़ाया गया है तो आपको भी ऑनलाइन ही लेना चाहिए एग्ज़ाम वगैरह, तो यार अगर तुम्हारा वो भी अगर कैंसिल होता है तो तुम बिल्कुल फोकस कर सकते हो, एकदम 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 जचा के फोकस कर सकते हो तुम जेईई मेन पे। अब यार हमारा मेंटर प्लान भी ऑन हो गया है, बहुत सारे बच्चे रह जाते हैं, बहुत सारे एंट्रेंस एग्ज़ाम, अच्छी क्वालिटी एजुकेशन, उनको क्या करना है क्या नहीं करना है, सो उसके लिए भी मैं नीचे व्हाट्सएप का लिंक दे रहा हूँ, व्हाट्सएप नंबर पर उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ओके, हमारे जो भी मेंटर्स है I I T, I I S T, N I T, IISER, India के टॉप इंस्टीट्यूट से हैं, जो कि आपको बताएंगे, ठीक है, एंड आपको पूरा गाइड करेंगे कि अब तुमको क्या करना है, आने वाले बीस दिन में क्या करना है, कौन कौन से फॉर्म भरने हैं, किस फील्ड में तू जा सकता है। ओके, जो भी तुम्हारी नॉलेज के हिसाब से तुमको एकदम फुल गाइड करेंगे। और I surely इतने जितने सालों में जितने भी बच्चों ने ये प्लान लिया है तो ऑलमोस्ट बच्चे I I Ts, N I Ts, IISER India के टॉप रेपुटेटेड इंस्टीट्यूट के अंदर अभी पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छे मुकाम पे हैं। ओके, ठीक है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ व्हाट्सअप का, ठीक है, WhatsApp Number दिए गए हैं, कॉल ना करें बिल्कुल भी, व्हाट्सअप ही करें, ठीक है बच्चा party. Okay, thank you, thank you so much. और यार एक बड़ी अपडेट थी, KVPY के जो एग्ज़ाम है बाईस मई को हो रहे हैं, तो तुम फुल्ली फोकस कर सकते हो जेईई मेन पे। ओके, और अब Olympiad का क्या सीन है, Olympiad भी ऑलमोस्ट देखना पड़ेगा क्या सिस्टम है, ठीक है बच्चों। ओके, सो जो स्टूडेंट जो ये न्यू शेड्यूल है इसका जो पीडीएफ का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और पहले मैं आपको थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ, ठीक है। वैसे I think videos वगैरह इसके बारे में भी कम ही है यूट्यूब पे। ओके, जो आपको संडे को होने वाला है छः तारीख को जो है छः मार्च को मैथ्स का है, आई ओ क्यू एम का। ओके, और जो है पार्ट दो में होगा ये junior science I O Q J S और I O Q J S part two चार से छः तक होगा शाम को। Then तेरह को है फिजिक्स बायोलॉजी। ओके, और जो है छः को कौन कौन सा है, छः को है मैथ और जूनियर साइंस, तेरह को है फिजिक्स बायोलॉजी, बीस को है एस्ट्रोनॉमी और केमिस्ट्री। ओके, जिसको आप केमिस्ट्री भी बोलते हो because I am I I T N so I use chemistry. Okay, so इसके रिगार्डिंग एक मैं सेपरेटली वीडियो बना रहा हूँ अभी। New admit card will be being sent with the name of examination centre, assure the location of your centre examination. Further details of selection beyond I O Q part second may be locked at the H B C S C website. Okay, and professor B P Tyagi chief coordinator examination Olympiad. Okay, ये पीडीएफ रिलीज किया गया है इनकी वेबसाइट की तरफ से। ओके, सो छः तेरह और बीस को आपके एग्जाम है। ओके, न्यू नोटिस ये है, समझ गए सभी लोग, thank you.